हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नया वीडियो पर स्वागत है। मैं INS Viraat के बारे में सारा डिटेल्स आज इस वीडियो में बताऊंगी। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना। भारतीय नौसेना का एयरक्राफ्ट कैरियर INS Viraat retired होने की करीब तीन साल बाद आखिरी सफ़र पर निकल चुका है। विराट के आखिरी यात्रा की तस्वीर देखकर ज़रूर आपको भी अच्छा नहीं लग रहा होगा। ऐसा बहुत कम होता है कि किसी मशीन के लिए इंसान भावुक हो जाए, लेकिन विराट सिर्फ एक युद्धपोत नहीं, भारतीय नौसेना की गौरवशाली इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। मुझे लगता है कि भारतीय नौसेना के सबसे पुराने सेनापति की तस्वीर किसी भी सच्चे देशभक्त को भावुक कर सकता है। mumbai हार्बर से निकलकर इसे अलंग के लिए ले जाया जा रहा है, जहां इसे डिसमेंटल किया जाएगा। साल 2017 में ये रिटायर्ड हो चुका है। रिटायर्ड होने के बाद लगभग तीन साल तक ये mumbai हार्बर में ही था। इसे Sriram नाम के एक कंपनी ने 38 करोड़ एंड 54 लाख में ख़रीदा है और इसे अब अलग ले जाया जा रहा है, जहां पर शिप ब्रेकवर्ड में इसे डिसमेंटल किया जाएगा। आपको शायद इस बात की जानकारी ना हो, लेकिन INS Viraat दुनिया का सबसे बूढ़ा एयरक्राफ्ट कैरियर है जो अब तक टिका हुआ था। INS Viraat को मदर यानी माँ के नाम से भी जाना जाता है। के बारे में कुछ रोचक जानकारियाँ देना चाहती हूँ। INS Viraat को 12 मई उन्नीस सौ सतासी को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। विराट को सबसे पहले ब्रिटिश नेवी द्वारा 18 नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को इस्तेमाल किया गया था। ब्रिटेन की रॉयल नेवी में इसे एच एम एस हर्मस के नाम से जाना जाता है। इसने अर्जेंटीना के खिलाफ हुए युद्ध में हिस्सा लिया था। इसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में ब्रिटिश नेवी ने इसे डीकमीशन कर दिया, यानी सेवामुक्त कर दिया। उन्नीस सौ सतासी में इसे भारत को बेचा गया। आपको ये जानकर खुशी होगी कि INS Viraat का नाम Guinness book of world records में भी शामिल है। ये दुनिया का एक लौता ऐसा वारशिप है जिसे इतना बूढ़ा होने के बाद भी इस्तेमाल किया जा रहा था और तब भी ये बेहतर हालत में था। यही वजह है कि इसे ग्रांड ओल्ड लेडी के नाम से भी जाना जाता है। तीस वर्षों तक INS Viraat ने सेवा दिया। ये करीब 2250 दिन तक समुद्र में रह चुका है। ये करीब दस लाख चौरानबे हज़ार दो सौ पंद्रह किलोमीटर का रास्ता तय कर चुका है। इसका मतलब है INS Viraat ने दुनिया के 27 बार चक्कर काटने के बराबर मेहनत की है।
इस जहाज़ को आप एक छोटा सा शहर भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें library, gym, ATM, TV, video studio, hospital, दांतों के इलाज का सेंटर और मीठे पानी का डिस्टिलेशन प्लांट भी उपलब्ध है। INS Viraat का मंत्र था, जल में यस्या बल में तस्या, यानी जो समुद्र पर नियंत्रण कर ले वो सबसे ताकतवर होता है। INS Viraat को आप कारगिल का सूरवीर भी कह सकते हैं, क्योंकि कारगिल वार में लड़ाई सिर्फ टाइगर हिल की चोटियों पर ही नहीं लड़ी गई थी, बल्कि इस युद्ध में अरब सागर का इलाका भी शामिल था।
इस जंगी जहाज़ को अंतिम विदाई देते समय इनमें से 21 कमांडिंग अफसर INS Viraat के डेक पर मौजूद थे।
आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ऐसे ही knowledgeable वीडियो देखनी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.